थाली में हाथ धोते समय ना करें गल्तियां सास्त्रों के अनुसार जिस घर में अन का अपमान होता है महामा अन पूरा और देवी लक्ष्मी बिराज मान नहीं होती नमबर एक थाली में हाथ धोना वास्त के अनुसार ये असुभ होता है माननता है कि थाली में जूठे हाथ धोने से जो अन के कण बज जाते हैं उनका अपमान होता है ऐसा करने पर दरिजता आती है नमबर दो माननता है कि भोजन जूठा छोड़ने पर घर की बरकत चलिजाती है क्योंकि यूठा भोजन छोड़ने पर खाने की बरबादी होती है जिससे मा अनपूर्णा नाराज हो जाती है नमबर तीन इसकी अलावा भोजन की थाली को कभी एक हाँच से नहीं पकरना चाहिए नमबर चार सास्त्रों में भोजन की थाली हमेशा चटाई, पाट या चौकट पर सम्मान पूर्वग ही रखनी चाहिए नमबर पाँच सास्त्रों में भोजन से पहले भगवान का ध्यान लगाना उत्तम बताया गया है ऐसा कहा जाता है कि खाना खाते समय क्रोध बादचीत नहीं करने चाहिए नमबर छे, वही दूसरी तरफ माननता है कि तीन रोटी वाली थाली मिरतक को समर्पित होती है जिस बैक्त की मिरत हो जाती है उसके नाम ही थाली में तीन रोटियां रखी जाती है मेरे प्यारे दोस्तों जानकारी अच्छी लगी तो कि पर एक लाइक एक सब्सक्राइब और एक कमेंट करना ना भूलें जिसे मैं आपके लिए और नई नई वीडियों लाता रहूं धन्यवाद